अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सकें। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और मेरे channel R P S C A to Z पर। अभी कुछ देर पहले ही Reet Level 2 का रीशफल रिजल्ट जारी हुआ है और 3100 पदों पर यह रीशफल जारी हुआ है। लेकिन दोस्तों, पद हैं वो 3100 से बहुत ज़्यादा थे और ज़्यादा पदों पर रीशफल आना चाहिए था, लेकिन आधे ही पदों पर आया है। और बहुत से दोस्त कमेंट करके ये शिकायत भी कर रहे हैं कि इतने कम पदों पर कैसे आया है, तो इसका रीज़न है और वो रीज़न आप विभाग के कार्यालय आदेश में देख सकते हैं कि ये जो रीशफल अभी जारी हुआ है वेटिंग, वो सिर्फ उन्हीं पदों पर हुई है जिन पर अभ्यर्थी पिछली बार दस्तावेज सत्यापन के वक्त अनुपस्थित रहे थे। यानी सितंबर में जो सूची जारी हुई थी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की, उसके बाद में जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के वक्त जो अनुपस्थित रहे थे, उतने ही पदों पर उतने ही बंदों को अब सिलेक्ट किया गया है। तो इसका मतलब ये है कि पूरे पदों पर अभी वेटिंग नहीं आई है, सारे पद अभी नहीं भरे गए हैं, जो बाकी पद हैं उन पर भी अभी चांस है कि रीशफल जारी होगा। अब कब तक जारी हो सकता है ये नहीं कहा जा सकता, वो तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन आप ये मान के चलो कि लगभग इतने ही पदों पर, दो से ढाई हज़ार पदों पर रीशफल फिर से आ सकता है, क्योंकि दस्तावेज सत्यापन के बाद में भी बहुत से लोग अनुपस्थित रहे थे और कई लोगों को डिस्क्वालीफाई भी कर दिया गया था, बहुत से लोगों ने ज्वाइन नहीं किया था और कई लोग काउंसलिंग कराने भी नहीं पहुंच पाए थे। तो दोस्तों, आज जो रीशफल जारी हुआ है वो पर्याप्त नहीं है, वो कम पदों पर हुआ है, बहुत से पद अभी भी खाली हैं जिनको भरा जाना ज़रूरी है। तो आप लोगों के पास एक और उम्मीद है, एक और मौका है, आने वाले वक्त में हो सकता है कि उसको भी जारी कर दिया जाए। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching.